कौन काम करते हैं? तो सरकारी पदाधिकारी। और इनका माध्यम कौन होता है? तो इनका माध्यम बन जाते हैं बड़े से लेकर के छोटे स्तर तक का प्रतिनिधि या दलाल। वार्ड सदस्य जहां के टाइट हो गए हैं ना, वहां पे आवास में एक भी रुपया घूस नहीं लगता है। टाइट है ना तो सबसे निचले स्तर की प्रतिनिधि, और यह प्रतिनिधि जो है ना इसी कारण जो है ना किसको तो आम लोगों को यह ठगवा देते हैं। ऐसा होता है जहां पे वार्ड सदस्य इसमें जो है ना दलाली करते हैं, इसमें घूसखोरी करते हैं। ऐसा है ना जहां पे इसका दलाल या तो मुखिया जी है, मुखिया जी अधिकार है, आपके टैक्स से पैसा से यह दिया जाता है आपको, आप होकर के इसको एक भी रुपया नहीं देते होंगे, वह जनता दुखी होकर के ही उनको एक रुपया देने का निर्देश दीजिए, वहीं पे निर्देश दीजिए कि हमारे यहाँ जो है ना फलाने फलाने लोगों को पहले होनी चाहिए। बनाए गए वीडियो आपको जानकारी के काबिल लगा होगा तो प्लीज जरूर हमारे चैनल को लाइक कर दीजिएगा, सॉरी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे Everest coaching centre YouTube channel में। आज हम आपको बताएंगे कि pm आवास में जो है ना इतनी बड़ी लूट की जाती है, बहुत बड़ी लूट है। pm आवास के जरिए जो है ना हमारे बिहार सरकार के द्वारा बहुत बड़ी लूट की जाती है। और यह लूट करने का काम कौन करते हैं? तो यहाँ के सरकारी पदाधिकारी। सब जगह के लूटपाट करने का कौन काम करते हैं? तो सरकारी पदाधिकारी। और इनका माध्यम कौन होता है? तो इनका माध्यम बन जाते हैं बड़े से लेकर के छोटे स्तर तक का प्रतिनिधि या दलाल, प्रतिनिधि या दलाल। देखिए pm आवास योजना ऐसी योजना है जिसमें हमारे बिहार सरकार के द्वारा, हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा सभी गरीबों को आवास दिलाने का काम चल रहा है। और इसके तहत जो है बिहार में भी सभी गरीबों को एक लाख बीस हजार रुपए मिलते हैं। और यह वहां पे pm आवास के जरिए, pm आवास के साइट पे किसी भी व्यक्ति के नाम पर अगर आवास निकलता है तो उनको नाम पे कितने रुपए की राशि अलॉट होती है? एक लाख बीस हजार रुपया। लेकिन इसमें से बीस हजार, तीस हजार, चालीस हजार रुपया तक का जो है ना किसके ऊपर में यह रुपया चढ़ जाता है, किसके पास चला जाता है? इसमें से बीस हजार, तीस हजार, चालीस, चालीस हजार रुपया तक, इतना रुपया तक किसके पास चले जाते हैं? तो यह दलाल के पास। अब यह दलाल या पंचायत प्रतिनिधि के रूप में हो, चाहे यह दलाल किसी आप तीसर के व्यक्ति हो, और यह दलाल के माध्यम में इसीलिए पैसा चले जाता है क्योंकि यह दलाल को जो है ना आवास सहायक के साथ कांटेक्ट रहता है, आवास सहायक के साथ इनका कॉन्ट्रैक्ट रहता है। और आवास सहायक का इतना हिम्मत इसीलिए हो पाता है क्योंकि आपके यहाँ के किसी न किसी प्रतिनिधि और दलाल उनसे मिले हुए रहते हैं। और देखिए यह चीजों में अगर किसी भी प्रकार का अगर यह सब जो घूस चलता है, चाहे इसमें जो यह भ्रष्टाचारी चलता है, तो इसमें सबसे बड़ा हाथ हुआ अगर आज हम मानते हैं तो वह हम मानते हैं कि निचले स्तर का वार्ड सदस्य को या वार्ड सदस्य की कमजोरी के कारण ही अगर कहीं पे आवास सहायक जाता है तो वह घूस ले पाता है। अगर आवास कहीं भी वार्ड सदस्य जहां के टाइट हो गए हैं ना, वहां पे आवास में एक भी रुपया घूस नहीं लगता है। और यह भी बात बिहार की सच्चाई है कि कुछ जगह ऐसे भी है जहां पे एक भी रुपया इस आवास के लिए नहीं दिया जाता है। अब 200, 400, 500 कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन वहां पे कहीं भी यह इसके यानी कि इनका यह मेहनत की कमाई वाली रुपया नहीं है जिसमें कि आवास सहायक द्वारा यह कहा जाता है कि हमें बीस हजार, तीस हजार, चालीस हजार रुपया दीजिए।
कहीं भी ऐसी जगह है और वहां पर यह बात समझ लीजिए, अगर सबसे ज्यादा कोई टाइट है ना तो सबसे निचले स्तर की प्रतिनिधि, और यह प्रतिनिधि जो है ना इसी कारण जो है ना किसको तो आम लोगों को यह ठगवा देते हैं। और यह चीजों को सबसे बड़ा जी इसका क्या इसका मुद्दा है, अब इस बातों को यह बात भी हम आपको बता देते हैं, यह प्रतिनिधि भी खुद का यह रुपया नहीं रख पाते हैं। क्यों? क्योंकि इसमें भी जो है ना, इसमें जो है ना इनके पास से इनसे तो खैर बहुत कम ही जगह, अगर दो चार पांच जगह ऐसा होता है जहां पे वार्ड सदस्य इसमें जो है ना दलाली करते हैं, इसमें घुसखोरी करते हैं, नहीं तो 90 प्रतिशत जगह ऐसा है ना, 90 प्रतिशत जगह ऐसा है ना जहां पे इसका दलाल या तो मुखिया जी है, मुखिया जी है, नहीं तो उसके बाद पंचायत समिति जी है, नहीं तो उसके बाद वहां के कई अन्य लोग हैं जो कुछ नेतागिरी चाहे कोई समाज सेवक का काम कर रहे हैं, वह लोग इसका दलाली करते हैं। बहुत शायद दस परसेंट, पांच प्रतिशत, दो प्रतिशत, ऐसा दो पांच प्रतिशत बहुत ज्यादा से ज्यादा हो गया जहां पे वार्ड सदस्य करते हैं, लेकिन यही लोग ठगवाने का काम करते हैं। अब कैसे यह ठगवाने का काम करते हैं तो समझ लीजिए, अगर ये अपने आम जनता में, अपने जनता में अगर वहां के वार्ड सदस्य यह बात की पूरी सुनिश्चित कर दे कि आवास जो है ना आपका हक है, आवास जो है आपका हक है, आपका अधिकार है, आपके टैक्स से पैसा से यह दिया जाता है आपको। आप लोग जो उसमें बिस्कुट भी खरीदते हैं ना, तो बिस्कुट के दाम के भी नीचे क्या लिखल रहता है, inclusive of, inclusive of all taxes. मतलब आप बिस्कुट भी खरीदे हैं ना तो उस पर आप टैक्स दिए हैं और इसी टैक्स के कुछ पैसों को बचा करके आपको जो है ना आवास दिया जाता है। तो यह आपका हक है गरीब लोगों का। अब इसमें जो है ना, इसमें जो है ना, जो सरकारी पदाधिकारी बीस हजार, तीस हजार, चालीस हजार के महीना कमाता है ना, वो भी इनसे जो है ना, यानी कि बीस हजार, तीस हजार, चालीस हजार रुपया ठग ही लेता है। और जबकि इसके पास खुद अलग से इसका व्यवस्था होता है, और उसके बाद भी आम जनता के हकों में यह लोग मारी करते हैं। क्यों? इसमें से दो चार हजार, दो हजार, तीन हजार रुपया इन लोगों को धरा देते हैं, चाहे ज्यादातर तो ये लोग नहीं हैं, लेकिन कुछ जगह ये लोग भी हैं, और उसके बाद कुछ ये लोगों को दे देते हैं अन्य लोग, चाहे कोई अलग अलग लोगों को दो चार हजार रुपया, लेकिन ऊपर का जो मेन रुपया होता है वो ये रख लेते हैं, और इसी चक्कर में अपने आम जनता को यह लोग लुटवा देते हैं। इस चीजों को जानने की जरूरत है हमारे आम जनता लोग। क्या है कि आपके यह हक है, और इस हक में यदि एक भी रुपया कोई मांगने आता है ना, तो हम इतनी जरूरी यह बात हम पूरे कंफर्म बोल सकते हैं कि कोई भी जनता खुश होकर के इसको एक भी रुपया नहीं देते होंगे, वह जनता दुखी होकर के ही उनको एक रुपया देने का काम करते हैं। लेकिन अगर इस चीजों में अगर आप लोग भ्रष्टाचारी मिटाना चाहते हैं तो हम इतना कहेंगे कि आप सभी लोग अपने यहाँ के वार्ड सदस्य को बोलिए कि आप हमारे यहाँ किसी भी प्रकार का कोई अगर आवास अलॉट करवाइएगा तो सबसे पहले क्या कीजिए, आपके माध्यम से होनी चाहिए, आप खुद अलॉट करवाइए, क्योंकि सबसे निचले स्तर की प्रतिनिधि आपको चुना गया है, ना कि किसी दलाल को।
आप दलाली खुद नहीं कीजिए ताकि नहीं है जो आपका कोई विरोध करे ग्राम में। दलाली नहीं कीजिएगा तो कोई विरोध नहीं रहेगा। और इस चीजों को समझ लीजिए, वार्ड सदस्य को आप कहिए कि आप जो है ना वार्ड सभा लगाइए और वार्ड सभा में आवास सहायक को बुलाइए और आवास सहायक को वहीं पे निर्देश दीजिए, वहीं पे निर्देश दीजिए कि हमारे यहाँ जो है ना फलाने फलाने लोगों को पहले होनी चाहिए। अपने यहाँ के पूरी लिस्ट दे दीजिए कि एक सालों के अंतराल में आपके यहाँ कम से कम कितने आवास का आवंटन किया जा रहा है और इसी के हिसाब से आप काम करवाइए। नहीं तो इसी के चक्कर में जो होता है ना कि वार्ड सदस्य का भी हम इतना जरूर दावे के साथ कहेंगे कि बिहार में 10 प्रतिशत ऐसे आवास होंगे जहां पे 10 प्रतिशत ऐसे वार्ड होंगे जिनके निगरानी में, वार्ड सदस्य की निगरानी में आवास सहायक pm आवास का काम किया जाता है। नहीं तो 90 प्रतिशत के जो है ना निगरानी में, इनके निगरानी में नहीं होता, वो इन लोगों में से किसी एक के हाथों में होता है। यह चीज तभी संभव हो पाता है जब आपके 10 प्रतिशत लोग उसमें सामर्थ्य हैं। तो इसीलिए हम आपको बोलना चाहेंगे, आप सभी लोग जनता को वार्ड सभा करके इस प्रकार से pm आवास में लोगों का नाम जोड़ने के लिए एक बार आवास सहायक को दीजिए कि आने वाले लिस्ट में जो नाम आए तो इन लोगों का नाम आना चाहिए। और अगर आवास सहायक फिर भी आपको बोलते हैं ना कि नहीं आपके हिसाब से नहीं चलेगा, तो जान लीजिए वह सरासर गद्दारी करता है। और ऐसे आवास सहायक को आपको क्या करना है, अगर आपके वार्ड में जो है ना जियो टैग चाहे किसी भी चीजों के लिए आए तो उनको क्या करना है, जूते से पीटिए, जूते से पीटिए, उनको उतार करके गाड़ी से उतार करके अच्छा से खंगालिए पहले, क्योंकि वह जो है ना आपके अच्छे बातों को नहीं माना है। अगर इसमें किसी भी प्रकार का आपको अगर परेशानी आता है तो आप अपने यहाँ के बड़े से बड़े स्तर के पदाधिकारी चाहे बड़े से बड़े स्तर के प्रतिनिधि अपने यहाँ के एमएल एमएलए से मिलिए कि हमारे यहाँ इस प्रकार की घटना हो रही है और इसमें जो हमने आवास सहायक को ऐसे किया तो यह इस प्रकार की घटना को अंजाम दे रहे हैं। यह बात जान लीजिए, कुछ नहीं होता। जनता यदि आपके साथ है ना तो कुछ नहीं कोई कर सकता है, कुछ नहीं बिगाड़ सकता। इस चीजों को समझ लीजिए। तो या अगर हमारे द्वारा बताए बनाए गए वीडियो आपको जानकारी के काबिल लगा होगा तो प्लीज जरूर हमारे चैनल को लाइक कर दीजिएगा, सॉरी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपके हक और अधिकारों की बात हम करते रहते हैं। तो धन्यवाद, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।